इस बार का विधानसभा चुनाव वाकई ही बहुत दिलचस्प है। यहाँ पर जुबानी जंग से ज़्यादा ट्विटर वॉर देखने को मिल रहा है। आए दिन नेताओं के द्वारा ऐसे ट्वीट्स किए जा रहे हैं कि बस देखते ही बन रहा है। नमस्कार, मेरा नाम निशा ओझा है और आप DTW 24 news देख रहे हैं। कल ही हमने आपको बताया था कि चिराग पासवान ने बैक टू बैक चार ट्वीट्स करके नीतीश कुमार को जमकर घेरा था और कहा था कि नीतीश कुमार ने बस बिहार को डुबाया ही है। आज भी कुछ ऐसा ही हुआ है। चिराग पासवान ने फिर से चार ट्वीट्स करके नीतीश कुमार को जमकर बुरा भला कहा है। आपको बता दें कि ये चारों ट्वीट्स कल के ही समय, यानी कि कल लगभग 11 बजे से लेकर के साढ़े ग्यारह तक के बीच में चिराग पासवान ने Tweet किया था और आज भी लगभग इसी समय में चिराग पासवान ने लगातार चार ट्वीट्स करके नीतीश कुमार पर जमकर हमला किया है। सुनिए क्या कुछ लिखा है चिराग पासवान ने। पहले Tweet में चिराग ने लिखा है कि आप सभी के स्नेह, आशीर्वाद और साथ से बिहार में जदयू से ज़्यादा सीटें LJP जीतेगी और बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट के संकल्प के साथ नया और युवा बिहार बनाएगी। हैशटैग असंभव नीतीश। वहीं दूसरे Tweet में चिराग ने लिखा है कि पिछले पाँच साल के कार्यकाल पर कुछ ना बोलना एक फरेब है। बिहार की जनता को जानबूझकर पिछले पाँच साल के कार्य को कुछ नहीं बताया जा रहा है। सिर्फ कुर्सी के खेल में पिछले पाँच साल साहब ने बिहारियों को बर्बाद किया है। हैशटैग असंभव नीतीश। वहीं तीसरे Tweet में चिराग ने लिखा कि कोई भी विधायक, मंत्री या खुद आदरणीय नीतीश कुमार जी वोट मांगने आए तो पूछिए कि पिछले पाँच साल में क्या किया है। नीतीश कुमार से पूछिए कि सात निश्चय में कौन-कौन से वादे पूरे किए गए। हैशटैग असंभव नीतीश। वहीं अपने चौथे और आखिरी Tweet में चिराग लिखते हैं कि आदरणीय नीतीश कुमार जी, पिछले पाँच साल के कार्यकाल को देखकर आने वाले पाँच साल की कल्पना की जा सकती है। बिहार को अगर इस बेबसी से निकलना है तो ज़रूरत है बड़े कदम उठाने की। जदयू को दिया गया एक भी वोट कल बिहार को बर्बाद कर देगा। हैशटैग असंभव नीतीश। चिराग आए दिन नीतीश कुमार पर हमलावर हो रहे हैं। पिछले दिनों उन्होंने जमकर नीतीश कुमार पर हमला करते हुए ये भी कहा था कि उनका जो सात निश्चय एक था वो बिल्कुल फ्लॉप था और वहीं अब उसको भी कारगर ना करते हुए अब उन्होंने ये भी नहीं देखा कि उनका जो पहला सात निश्चय था वो कितनी बुरी तरह जमीनी हकीकत नहीं बन पाया, तो अब उन्होंने सात निश्चय पार्ट टू का भी ऐलान कर दिया। तो अब चिराग पासवान उनकी नीतियों पर भी सवाल उठा रहे हैं और कह रहे हैं कि पिछले पाँच साल के अगर कार्यकाल की बात की जाए तो नीतीश कुमार ने कुछ भी नहीं किया है, सिर्फ बिहार को बर्बाद किया है। तो वहीं दूसरी तरफ राजद के सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव भी कुछ कम नहीं हैं। आए दिन ट्वीट्स करके नीतीश कुमार को जमकर लताड़ते रहते हैं। बिहारी अंदाज में ऐसा टॉन्ट मारते हैं कि बस नीतीश कुमार सोचते ही रह जाते हैं। कल की ही बात ले लीजिए, लालू प्रसाद ने फिर एक Tweet किया और नीतीश कुमार को जमकर लताड़ा है। सुनिए क्या लिखा था लालू प्रसाद यादव ने। लालू प्रसाद यादव लिखते हैं कि बिहार में अब हिंद महासागर भेजल जाओ का, पंद्रह साल के नाकामी के खाली गाल बजा के छिपैबा। ए नीतीश, तू थक गईल बाड़ा, अब जा आराम करा। इस बिहारी अंदाज में लालू प्रसाद यादव ने नीतीश कुमार पर हमला किया है।
अब देखना होगा कि ये नफरत कहाँ जाकर ख़त्म होती है। ये चुनाव के बाद भी इसी तरह से हमला करते रहेंगे नीतीश कुमार पर या फिर तस्वीर कुछ बदल सी जाएगी। बहरहाल इस तरह की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए। अगर अब तक आपने हमारे पेज को लाइक नहीं किया है तो Facebook पर लाइक कर लीजिए और यूट्यूब पर सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।